स्टूडेंट्स, आप सभी से रिक्वेस्ट है इस वीडियो को आप पूरा देखेंगे, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। BTEUP से ऑफिशियली नोटिस आ चुका है, अब तो 100% कंफर्म हो गया है आप सभी बच्चों के लिए। क्या खुशखबरी है। और जो बच्चे फाइनल ईयर के थे वो कमेंट करते रहते थे सर हमारा डिप्लोमा मार्कशीट कब आएगा, तो फाइनली वो न्यूज आ चुकी है ऑफिशियली नोटिस के माध्यम से। बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, वीडियो को पूरा देखेंगे। और सभी बच्चों से बताना चाहेंगे नोटिस में क्या है वो मैं आपको दिखा देता हूँ। उससे पहले ऑफिशियली नोटिस है 28 तारीख को भेजा गया है, कल की डेट में BTEUP ने जारी किया है। और जो पहली बार आए जल्दी से सब्सक्राइब करें ताकि आपको लेटेस्ट अपडेट सबसे पहले हम दे सकें। टेलीग्राम को ज्वाइन करें। पीडीएफ मॉडल पेपर के लिए मैं यहाँ पर कल भी क्लास मैंने ली थी, है पीएलसी स्काडा और मशीन की क्लास मैंने खत्म कर दी है। ठीक है, देखो भाई मैं आपको बताना चाहूंगा नोटिस क्या आया है। पहले मैं आपको एग्जाम के बारे में बात करूंगा, उसके बाद उनके बारे में बात करूंगा। देखिए नोटिस ये आया है आप लोगों का, एग्जाम के बारे में हम बात करेंगे। इस तरीके का नोटिस जारी किया गया है जो 28/12/2022 के लिए आया है, यानी कि सम सेमेस्टर परीक्षा स्पेशल बैक पेपर परीक्षा जून 2022 की परीक्षा जो आपकी हुई है उसकी अंक तालिका अंतिम वर्ष एवं सारणीयन यानी टीआर प्राप्त कराए जाने के संबंध में, यानी कि आप लोगों की मार्कशीट फाइनल ईयर वालों की कॉलेज में भेज दी गई है और कब तक आपके यहाँ पहुंच जाएगी यहाँ पर ध्यान से देखेंगे। यहाँ बताया जा रहा है, ध्यान से देखो, कृपया अवगत कराना है कि सम सेमेस्टर स्पेशल बैक पेपर परीक्षा जून 2022 की जो परीक्षा सम्मिलित हुई थी अंतिम वर्ष प्रथम द्वितीय एवं अंतिम वर्ष की जो टीआर प्राप्त हेतु अपनी संस्था हेतु यहाँ पर निम्न कार्यालय भेजना सुनिश्चित करें। कहने का मतलब ये BTEUP ने आपकी मार्कशीट भेज दी है, आपके कॉलेज में कब पहुंचेगी ध्यान से देख लो। यहाँ पर जिन बच्चों का पश्चिमी जोन में कॉलेज है उनकी 2 जनवरी को पहुंच जाएगी, जिनका मध्य जोन में है उनके कॉलेज में 3 जनवरी को पहुंच जाएगी, जिनका बुंदेलखंड जोन में है उनके कॉलेज में 4 जनवरी को पहुंच जाएगी और जिनका पूर्वी जोन में है उनका 5 जनवरी को उनके कॉलेज में मार्कशीट पहुंच जाएगी। BTEUP ने नोटिस जारी कर दिया है। अब आपके कॉलेज वाले कब देते हैं वो आपके कॉलेज पर डिपेंड करता है। BTEUP ने तो भैया भेज दिया मार्कशीट, उनके कॉलेज में कब पहुंच जाएगी मैंने आपको बता दिया। अब आपके कॉलेज वाले कब तक आपको दे देंगे वो तो भैया आपके कॉलेज के ऊपर डिपेंड करता है। फिलहाल BTEUP ने भेज दिया है। ठीक है, अब बात करते हैं एग्जाम को लेकर, तो मैं आपको बता दूं आपके एग्जाम अभी तक 25 जनवरी से ही बोले जा रहे हैं सोशल मीडिया पर, और एक नोटिस आया उससे कंफर्म हो गया, वो नोटिस मैं आपको दिखा देता हूं। देखिए एग्जामिनेशन सेंटर को लेकर जो नोटिस जारी किया गया था, इस नोटिस में मैंने आपको पहले ही बता दिया था कि एग्जाम आपके पोस्टपोन हो गए हैं, लेकिन मैं आपको बता दूं दोबारा से नोटिस दिखा रहा हूं क्योंकि बच्चे इसमें समझ नहीं पाए थे उस समय। देखो इसका जो पांचवा पॉइंट है इसमें लिखा क्या है, यहाँ पर ध्यान से देखेंगे कि जो आप लोगों की जो है मानक केंद्रों की सूची है वो BTEUP board में 15 दिनों के अंदर उपलब्ध कराई जाएगी। यानी कि 26 को नोटिस आया, 26 प्लस 15 आप जोड़ लीजिएगा, है ना, 5 इधर जोड़ लीजिएगा तो 10 उधर, 10 जनवरी तक आपकी जो सूची जारी की जाएगी, एग्जामिनेशन सेंटर लिस्ट जारी की जाएगी, 10 जनवरी तक फाइनल लिस्ट आएगी। ठीक है, तो इसका मतलब यही है आपके एग्जाम पोस्टपोन हो गए।
अब ऑफिशियली तो नोटिस यहाँ पर कंफर्म है, ऑफिशियली नोटिस है, मैं अपनी तरफ से कुछ नहीं बोल रहा हूँ, आपके एग्जाम पोस्टपोन हो गए हैं। और जावेद मुस्तफा सर ने भी बता दिया कि आपके एग्जाम पोस्टपोन हो गए हैं। इस नोटिस तो भाई कंफर्म है, आपके एग्जाम पोस्टपोन हो गए हैं। यहाँ पर देखो ना, 15 दिन के अंदर आपकी सूची उपलब्ध कराने का मतलब यही होता है कि आपके एग्जाम 10 जनवरी के यानी कि 25 जनवरी से कराए जाएंगे। सचिव भी बोल चुके हैं, जैसा कि नोटिस में मेंशन आउट किया गया है, ठीक है, ये कंफर्म आप हो चुका है, ठीक है। तो आपने ये भी देखा होगा कि जो हमारे सचिव बैकफुट पर आए तो उन्होंने बताया कि आपके एग्जाम 25 जनवरी से कराए जाएंगे। तो इन सोशल मीडिया पे ऐसी न्यूज आई थी, वो सब कुछ कंप्लीटेड है, ऑफिशियली न्यूज है। लेकिन बच्चे कंफ्यूज हो रहे हैं कि वेबसाइट पर टाइम टेबल वही पुराना वाला दिखा रहे हैं। अब वेबसाइट का जो नया टाइम टेबल है बच्चों, वो यानी कि नया टाइम टेबल जो आप लोगों का है वो 3 जनवरी को आ जाएगा। 3 जनवरी को आपका नया टाइम टेबल जारी कर दिया जाएगा, या फिर ऐसा हो सकता है 1 जनवरी को आ जाए, 2 को आ जाए, 3 को, या 3 दिन के अंदर आपका नया टाइम टेबल जारी कर देगा बोर्ड। और जो कि आपका डेट जो भी आएगी 25 के बाद ही होगी, 25 से पहले नहीं होने वाली है, जैसे कि जावेद मुस्तफा सर ने भी बताया है। इन्होंने देखिए बता दिया, जावेद सर पहले बोल चुके हैं कि आपके एग्जाम 25 से नहीं होगा, मतलब 7 तारीख से नहीं होगा, 25 से ही होगा, जैसे कि उन्होंने पहले बोल दिया है जावेद सर ने। 7 जनवरी की अनाउंस की थी, लेकिन पहले बोल चुके हैं ये कि आपका एग्जाम वो 7 जनवरी से नहीं हो पाएगी परीक्षा। तैयारी करते रहो आप लोग, तैयारी में कोई ढील नहीं डालेगा, तैयारी करोगे तो अच्छी बात है, आपके नंबर बढ़ेंगे, आप अच्छी परसेंटेज लेकर आप आओगे। अब बात करते हैं प्रैक्टिकल के बारे में। देखो प्रैक्टिकल एग्जाम है वो आपके लिखित परीक्षा से पहले होंगे। यदि कुछ विषयों के प्रैक्टिकल नहीं हो पाते हैं तो उनका प्रैक्टिकल परीक्षा के बाद किए जाएंगे। अभी आधिकारिक घोषणा भी मतलब प्रैक्टिकल डेट भी नहीं आई है ना, तो आपके फॉर्म भरे गए हैं बैक पेपर वाले, स्पेशल बैक के फॉर्म भी नहीं भरे गए हैं। आप यहाँ पर देखेंगे एक नोटिस जारी किया गया था जिसमें बताया जा रहा था कि 31/12/2022 तक कोई त्रुटि है मार्कशीट में तो कॉलेज वाले उसको भेजेंगे और आपका नया टाइम टेबल है वो 3 जनवरी को नया टाइम टेबल जारी किया जाएगा BTEUP के द्वारा, ठीक है। ये चीजें निकल के आई थी, ऑफिशियली नोटिस के माध्यम से बताया गया था। तो ये चीजें हैं बच्चों, अगर आप समझोगे, ध्यान से समझोगे चीजों के लिए तो आराम से आप इन चीजों को कर ली जाओगे। और आपका एग्जाम भैया पोस्टपोन हो ही गया है, मैंने ऑफिशियली दिखा दिया नोटिस भी आपको, लेकिन बच्चे कंफ्यूजन है ना, एक बार ऑफिशियल वेबसाइट पे नया टाइम टेबल आ जाए तो हम उसको मान लेंगे, तो वो आ जाएगा 3 तारीख तक, ऐसा कोई नहीं है, 3 जनवरी तक आपका नया टाइम टेबल आ जाएगा, 3 या फिर 2 जनवरी को, जैसा कि नोटिस में मेंशन आउट किया गया, मैंने दिखा भी दिया आपको, ठीक है। अब बात करते हैं जो आप लोगों की सोशल मीडिया पर न्यूज आई है उसके बारे में। परिणाम में गड़बड़ियां हो रही हैं और तमाम साल भर छात्र परेशान हो रहे हैं। यह अपडेट है भ्रष्टाचार को लेकर। देखिए बच्चों के लिए आज के न्यूज़पेपर में अपडेट जारी किया गया है, जो कि आपने देखा होगा, इसके बारे में हम बात कर लेते हैं, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर एक ही हमारी BTEUP की तरह एक और यूनिवर्सिटी है जिसका ये हाल है। देखिए केंद्र की सूची स्कीम नहीं, कुछ भी जारी नहीं किया है और प्रैक्टिकल वाइवा का तक मतलब पता नहीं है, तो कैसे आपकी परीक्षा हो पाएंगी। सेम इसी तरीका की हमारे BTEUP की बात कही जा रही है यहाँ पर, लेकिन उन्होंने ओपनली नहीं बोला है, ये किसी दूसरी यूनिवर्सिटी की बात की है उन्होंने। छत्रपति साहू जी महाराज यूनिवर्सिटी है, सेम ऐसा ही हमारे BTEUP की कंडीशन है। ना तो इनका प्रैक्टिकल हुआ है, ना वाइवा हुआ है बहुत से कॉलेजों में, है ना। काफी कॉलेजों की वाइवा प्रैक्टिकल हो रहे होंगे, लेकिन वो ओरिजिनल नहीं होते हैं, कॉलेज वाले अपनी तरफ से कराते हैं वो वाइवा। लेकिन ये जो है वो CCS मतलब छत्रपति साहू जी महाराज विश्वविद्यालय की बात कही जा रही है, ठीक है। ये देख लो आप लोग, ठीक है। और कोरोना के केसेस भी बढ़ रहे हैं, तो उनको देखकर तो लग रहा है आपका एग्जाम भाई पोस्टपोन हो ही गया है। जो नोटिस था उसमें बताया जा रहा है 15 दिनों में, मतलब आपके एग्जाम कंफर्मली 15 दिन में जब सूची जारी की जाएगी, इसका मतलब तो यही आपके एग्जाम पोस्टपोन हो गए। जावेद सर भी अपने मतलब ठोक कर कह रहे हैं सीना कि हाँ भैया आपके एग्जाम 7 से नहीं हो पाएंगे, तो मैं भी कह रहा हूँ 7 से नहीं हो पाएंगे। केसेस भी बढ़ रहे हैं कोरोना के, आप देख सकते हो। और AKTU ने तो भैया फाइनल शेड्यूल जारी कर दिया है, आपने देखा होगा AKTU वाला फाइनल शेड्यूल मैंने टेलीग्राम पर दे दिया था, वो न्यूज मैं आपको बता दिया हूँ। हाँ, तो एक चीज यहाँ पर ध्यान सुन लीजिएगा, बहुत से बच्चे कह रहे हैं बैक फॉर्म कब आएंगे, बहुत ही जल्द नोटिस आएगा, लगभग 3-4 के समथिंग नोटिस आ जाएगा बैक फॉर्म को लेकर, या फिर आपका जो बैक आई है परीक्षा फॉर्म है, या फिर सभी को लेकर नोटिस आएगा, तो मैं आपको इन्फॉर्म करूंगा, परेशान आपको नहीं होना है, ठीक है। ये चीजें हैं, लेकिन हाँ 7 से आपके एग्जाम नहीं होंगे, तैयारी करते रहो आप लोग, ठीक है। और पॉलिटेक्निक रिगार्डिंग ये भी न्यूज निकल के आई है कि कॉलेजों में क्या क्या होता है, उसके रिगार्डिंग है। पॉलिटेक्निक की नई इमारतों में बनकर तैयार हो पाई है, लेकिन राजकीय चर्म संस्था में है, यहाँ पर नई नई मशीनें लगवाई जा रही हैं। तो ये सारी चीजें निकल के आई है न्यूज़पेपर के माध्यम से, ठीक है। आपके एग्जाम 7 से नहीं हो पाएंगे, 25 से ही होंगे, सचिव भी बोल चुके हैं। और बच्चों आप लोगों की Marksheet कॉलेज में भेज दी गई है, first year, second year, third year सभी लोगों की, है ना। बेसिकली थर्ड ईयर को मिलती है, फर्स्ट ईयर सेकंड ईयर को नहीं दी जाती है। आज की इस वीडियो को स्टूडेंट्स यहीं पर एंड करते हैं। Thanks for watching. जय हिंद, वंदे मातरम, take care, all the best for your examination.